हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। हमने एक सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम Income Tax के Deduction और एग्जम्पशन के जितने भी सेक्शन होते हैं सारे सेक्शन वन बाय वन करके डिस्कस करने वाले हैं। पहले हमने स्टार्ट किया है Income Tax का Deduction, जिसमें ऑलरेडी हम कुछ सेक्शंस को डिस्कस कर चुके हैं और चैनल पे अपलोड भी कर चुके हैं, आप चाहें तो जाके देख सकते हैं। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे section 80GG, डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, आसान भाषा में एग्जाम्पल भी देखेंगे इसमें, जिससे कि आपको ये सेक्शन अच्छे से समझ में आ जाए। तो वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल यह आता है कि section 80GG होता क्या है। तो section 80GG आपको Income Tax में Deduction प्रोवाइड करता है अगर आप Rent Pay करते हैं, भले ही फर्निश्ड हाउस हो या फिर अनफर्निश्ड हाउस हो, अगर आप उसके लिए Rent Pay करते हैं तो आप section 80GG में Deduction ले सकते हैं। बस कंडीशन ये है कि हाउस जो है उसको आपको रेसिडेंशियल पर्पस के लिए यूज करना है, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारे कंडीशंस हैं जो कि हम कंडीशंस आगे देखने वाले हैं। अगर वो सारे कंडीशंस को आप फुलफिल करते हैं तो section 80GG में आप Deduction ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है या फिर कंडीशंस क्या है अगर हम section 80GG में Deduction लेना चाहते हैं तो। तो पहला पॉइंट ये कहता है कि आपको आईटीआर पहले तो ओल्ड टैक्स में फाइल करना है, क्योंकि अगर आप न्यू टैक्स में फाइल करेंगे तो ये सेक्शन अलाउड ही नहीं है लेना, ठीक है। तो ओल्ड टैक्स में फाइल करेंगे तो ही आपको section 80GG का Deduction मिलेगा, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये कहता है कि आपको एचआरए नहीं मिलता है तो ही आप section 80GG का Deduction ले सकते हैं। मतलब आपको सैलरी में एक बार देखना है कि एचआरए का पार्ट है या नहीं है, एचआरए कंपोनेंट जो है वो आपके सैलरी में है या नहीं है। अगर नहीं है तो section 80GG में आराम से आप Deduction ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट नेक्स्ट पॉइंट ये कहता है, जो कि बहुत ही ट्रिकी पॉइंट है और ये पॉइंट बहुत लोग मिस कर देते हैं, ठीक है। ये पॉइंट ये कहता है कि अगर आप ओन करते हैं कोई भी रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी किसी भी प्लेस पे, कहीं भी, ठीक है, और उसका जो इनकम है या फिर उसका जो लॉस है उसको आप इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, भले ही सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी हो, तो आपको section 80GG में Deduction नहीं मिलेगा, ठीक है। मैं वापस से एग्जांपल देके समझाता हूँ जो जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। मान लीजिए आपके पास एक रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी है, इंडिया में कहीं भी होने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी है जो कि सेल्फ ऑक्यूपाइड है, उस पर आपने लोन लिया है, उसका इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, ठीक है, तो डेफिनेटली आप इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में दिखाएंगे उसको इंटरेस्ट वाला पोर्शन, क्योंकि उसका Deduction मिलता है अपने को, ठीक है। तो अगर आप दिखाते हैं तो आपको section 80GG का Deduction नहीं मिलेगा अगर आप Rent Pay कर रहे हैं तो भी, ठीक है। ये पॉइंट यही कह रहा है और बहुत लोग इस पॉइंट को मिस करते हैं, वो लोन का इंटरेस्ट भी दिखा देते हैं, section 80GG भी दिखा देते हैं, और बहुत लोग तो ऐसे होते हैं कि section 80GG फिर इंटरेस्ट जो पे कर रहे हैं लोन पे वो प्लस एचआरए सारी चीज़ें दिखा देते हैं, जो कि जेन्युइनली गलत है, ठीक है। तो आपको कंडीशंस एक बार देखनी पड़ेगी कि क्या क्या चीज़ें section 80GG बोलता है और क्या क्या कंडीशंस बताता है, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट ये कहता है कि जब भी आप section 80GG में Deduction ले रहे हैं तो पहले आपको फॉर्म टेन बी ए भरना पड़ेगा, जो कि ऑनलाइन ही भरना पड़ता है, ठीक है। कैसे भरना पड़ता है उसका ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है मैंने, मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। ये रहा, जो कि चैनल पे मैंने अपलोड भी किया हुआ है, आप चाहें तो देख सकते हैं जाके। आप सर्च करेंगे form ten B A for eighty double G by commerce Wale, आपको देखने को मिल जाएगा। या फिर मैं यहाँ आई बटन पे लिंक कर दूंगा, आप जाके देख लीजिएगा कि फॉर्म टेन बी ए भरते कैसे हैं, ठीक है। ऑनलाइन भरते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आराम से भर, भर सकते हैं आप, वीडियो को देख के आप आराम से भर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट ये कहता है कि अगर आपका रेंट जो है ईयरली एक लाख से एक्सीड करता है तो आपको जो प्रॉपर्टी ओनर है उसका पैन कार्ड भी सबमिट करना पड़ता है, ठीक है। तो आप फॉर्म टेन बी ए जैसे ही भरेंगे ना तो वहाँ पे पैन कार्ड के डिटेल्स डालने रहते हैं, तो भी वहाँ पे आपको पैन कार्ड का डिटेल्स डालना पड़ेगा अगर आप Rent Pay करते हैं एक लाख से ज़्यादा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट एचआरए वाला पॉइंट है, जो कि मैंने ऑलरेडी बता दिया। अगर आप एचआरए क्लेम नहीं कर रहे हैं और आपके सैलरी में एचआरए का कंपोनेंट नहीं है तो आप क्लेम कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट सवाल आता है कि कंडीशंस तो हम सम, हमने समझ लिया, ठीक है, कंडीशन समझ लिया और ये सेक्शन क्या होता है वो भी हमने समझ लिया। अभी हमको ये समझना है कि कितने अमाउंट तक का हमको Deduction मिलता है section 80GG में। यहाँ पे तीन कंडीशन, तीन क्राइटेरिया दिए हुए हैं बेसिकली, इन तीनों से हम कैलकुलेशन करेंगे, जिससे कम वाला अमाउंट आएगा वो Deduction हम ले सकते हैं, ठीक है। क्राइटेरिया क्या है, पहला क्राइटेरिया बोलता है पाँच हज़ार रुपये पर मंथ, ठीक है, पहले दो हज़ार था उसको बढ़ा के पाँच हज़ार कर दिया गया है। तो अभी फिलहाल आपको ये देखना है कि पाँच हज़ार रुपये पर मंथ। दूसरा पॉइंट ये कहता है कि आपका जो टोटल इनकम है उसका पच्चीस टक्का। तीसरा पॉइंट ये कहता है कि आपका जो टोटल इनकम है उसका दस टक्का कैलकुलेट करो, उसको रेंट से माइनस करो, जो अमाउंट आएगा वो अमाउंट, ठीक है। ये तीन अमाउंट कैलकुलेट करना है। कैलकुलेट करने के बाद इन तीनों में से जो कम वाला अमाउंट होगा उतना आप Deduction ले सकते हैं, ठीक है। अभी सवाल ये आता है कि जो जो टोटल इनकम है वो कैलकुलेट कैसे करेंगे, ये जो टोटल इनकम है वो कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो उसको कैलकुलेट करने के लिए आपको बेसिकली जब आप आईटीआर फाइल करते हैं तो आपको पूरा इनकम ऐड कर लेना है, जितने भी हेड से आपके इनकम आते हैं सारे ऐड कर लो। ऐड करने के बाद अगर आपने उसमें long term capital gain add किया तो उसको लेस कर दो, short term capital gain add किया तो उसको लेस कर दो, सेक्शन 80C से लेके 80U के जितने Deduction है वो सारे लेस कर दो, 80GG को छोड़ के, क्योंकि आप 80GG तो अभी कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो 80GG को छोड़ के आपके पास जितने Deduction है वो भी सारे लेस कर दो। फिर इनकम अगर आपके पास है सेक्शन वन वन फाइव ए का तो उसको भी लेस कर दो। ये सब लेस करने के बाद जो इनकम बचेगा वो आपका टोटल इनकम होगा, ठीक है। उस टोटल इनकम का पच्चीस टका लेना है और दस टका लेना है, ठीक है। एग्जाम्पल से समझते हैं, बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल ये मान लीजिए मिस्टर राहुल है, ठीक है, ये अर्न करते हैं एडजस्टेड इनकम पांच लाख रुपए। अभी एडजस्टेड इनकम मतलब, एडजस्टेड इनकम मतलब ये है कि जो उतना भी टोटल इनकम था उसमें से ये सारी चीजें लेस करने के बाद इनका पूरा एडजस्टेड इनकम पांच लाख रुपए बचा है, ठीक है। अभी ये क्या करते हैं, ये मुंबई में रहते हैं और इन्होंने रेंट पे प्रॉपर्टी लिया हुआ है, रेंट पे रहते हैं और पंद्रह हजार रुपये महीना Rent Pay करते हैं, ठीक है। तो इनका पूरा रेंट कितना होगा साल भर का, एक लाख अस्सी हजार, पंद्रह हजार इंटू ट्वेल्व, एक लाख अस्सी हजार Rent Pay करते हैं। अभी उसके बेसिस पे हम कितना Deduction ले सकते हैं, तो पहला कंडीशन ये बोला था कि पाँच हज़ार रुपये महीना, पहला कंडीशन यहाँ था ना फाइव थाउजेंड पर मंथ, तो फाइव थाउजेंड पर मंथ मतलब साठ हज़ार एनुअली हो गया। दूसरा पॉइंट ये बोला था पच्चीस टक्का of individuals total income. Total income कितना है, पाँच लाख रुपए, तो पाँच लाख रुपए का पच्चीस टक्का एक लाख पच्चीस हज़ार हो गया। नेक्स्ट पॉइंट ये बोलता था कि आपका जो टोटल इनकम है उसका दस परसेंट निकालिए और रेंट से माइनस कर दीजिए। तो मेरा रेंट कितना है, एक लाख अस्सी हज़ार, मेरा पाँच लाख का दस परसेंट कितना होगा, पचास हज़ार, ठीक है। एक लाख अस्सी हज़ार में से पचास हज़ार माइनस करो, कितना बचता है, एक लाख तीस हज़ार रुपये। हमने तीनों अमाउंट कैलकुलेट कर लिए। अब इन तीनों अमाउंट में से कम वाला अमाउंट कितना है, साठ हज़ार रुपये। तो मैक्सिमम हम यहाँ पे साठ हज़ार तक का Deduction ले सकते हैं section 80GG में, ठीक है। अभी अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊं फ्रैंकली, तो आप जितनी बार भी कैलकुलेट करेंगे हमेशा आपका आंसर 99.99% चांस है कि आपका आंसर साठ हज़ार ही आएगा, ठीक है, क्योंकि सबसे कम वाला कैलकुलेशन जो साठ हज़ार ही बनता है, तो आपको 99% चांसेस है कि साठ हज़ार ही आएगा। कभी कभार ऐसा हो सकता है कि साठ हज़ार से नीचे आए, बट मैक्सिमम साठ हज़ार ही आएगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट ये आता है कि हमको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे section 80GG का Deduction लेने के लिए, ठीक है। चूंकि हमें फॉर्म फॉर्म टेन बी ए भरना है तो हमको तो बहुत सारे डिटेल्स लगेंगे ना। तो पहला तो रेंट रिसिप्ट होना चाहिए आपके पास, क्योंकि अगर आपको को, कोई क्वेरी वगैरह आएगी ना, अगर मान लीजिए आपने आईटीआर फाइल कर दिया, बाद में कोई क्वेरी वगैरह आ गई, ठीक है, ऑब्जर्वेशन आ गया, तो आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करनी पड़ेंगी। जैसे कि रेंट रिसिप्ट हो गया, तो आप जितनी महीने का Rent Pay कर रहे हैं हर महीने का रेंट रिसिप्ट आपको लेना है। दूसरा रेंट एग्रीमेंट आपको बनवा के रखनी है, ठीक है, क्योंकि कोई भी क्वेरी वगैरह आएगा, ऑब्जर्वेशन आएगा, तो आपको रेंट एग्रीमेंट, रेंट रिसिप्ट ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करनी पड़ेगी। आपको फॉर्म टेन बी ए भरना है, ठीक है, चूंकि जैसा कि मैंने आपको बताया फॉर्म टेन बी ए कैसे भरना है, मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, चैनल पे अपलोड किया हुआ है। तो फॉर्म टेन बी ए भरना पड़ेगा, जिसमें बेसिकली आपको लैंडलॉर्ड के डिटेल्स भरने पड़ते हैं, इसके बाद आपने कितना Rent Pay किया वो भरना पड़ता है, सारी चीज़ें आपको भरनी पड़ती हैं, कब से लेकर कब तक आप रेंट पे थे वो सारी चीज़ें आपको फिल करनी पड़ती है, ठीक है। लैंडलॉर्ड का पैन कार्ड भी लगता है अगर एक लाख से ऊपर रहेगा रेंट तो, ठीक है। तो अगर नहीं भी है ना एक लाख से ऊपर तो भी आप ले ही लो, क्योंकि आप जेन्युइनली Rent Pay कर रहे हो तो आप पैन कार्ड ले लो, भले एक लाख से नीचे हो, कोई दिक्कत नहीं है। फॉर्म टेन बी ए भरो, पैन नंबर डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है। और आपके पास अगर अदर कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं जैसे कि बैंक स्टेटमेंट वगैरह, तो वो भी सारी चीज़ें आपको लेके रखनी है। और ट्राई कीजिए कि जो भी आप Rent Pay करते हो आप कैश में ना पे करके बैंक से पे करो तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो एक प्रूफ रहता है कि आपने पे किया हुआ है रेंट। तो I hope आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर सारे कंडीशंस आप फुलफिल कर लेते हैं तो डेफिनेटली आप ये जो Deduction है ये आप Deduction क्लेम कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ section 80GG आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। क्योंकि मैं Deduction सारे सेक्शंस डिस्कस करने वाला हूँ, ऑलरेडी कुछ सेक्शंस हम डिस्कस कर चुके हैं जो कि मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया है। List of income tax deduction का प्लेलिस्ट बनाया है और उसमें हम ऐड करते जाएंगे, ठीक है। जितने भी Deduction बताऊंगा सारे मैं ऐड करता जाऊंगा, तो आप जाके देख सकते हैं, जो भी सेक्शन आपके लिए अप्लीकेबल है उसका बेनिफिट आप उठा सकते हैं, ठीक है। एक और अनाउंसमेंट है, हम म्यूचुअल फंड का इन्वेस्टमेंट्स भी करवाते हैं, तो अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा स्टार्ट म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट्स, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको आपका नाम नाम डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और सबमिट कर देना है। हमारे एंड से आपको कॉल आएगा, हम आपको समझाएंगे म्यूचुअल फंड्स क्या होते हैं, कैसे वर्क करते हैं, कितना रिटर्न मिलता है, ठीक है। और आपको एप्लीकेशन भी देंगे इन्वेस्टमेंट स्टार्ट होने के बाद, जिससे कि आप उसको ट्रैक कर सके, ठीक है। और हम आपको हेल्प करेंगे कि लॉन्ग टर्म में आपको कम से कम टैक्स पे करना पड़े या फिर आपको टैक्स ना देना पड़े, आपका जो भी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो गया म्यूचुअल फंड्स पे, ठीक है। तो ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and all the best.